दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको साइंस टू के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड करने वाला हूँ, एमसीक्यू सब चीजें यहाँ पे प्रोवाइड करने वाला हूँ कि कौन से लाइन में क्या इंपॉर्टेंट है, क्या डेफिनेशंस कवर करना चाहिए। अगर आपने इस वीडियो को देख लिया तो आप आराम से आउट ऑफ मार्क्स स्कोर करोगे। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप चाहते हो कि सर सेम साइंस वन का वीडियो लेकर आओ, सर सेम ज्योमेट्री अलजेब्रा का लेकर आओ, तो प्लीज वीडियो के नीचे आपको मैं टारगेट लाइक दे रहा हूँ दोस्तों हंड्रेड और टारगेट कॉमेंट दे रहा हूँ दोस्तों फिफ्टी। अगर आप जैसे ही उसे कंप्लीट कर दोगे तो कल आपको दिखाई देगा साइंस वन का। तो आप फटाफट, अब आपके ऊपर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर आपको चाहिए तो फटाफट आप नीचे कमेंट कर सकते हो। देखो क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट से लेके अपना साइंस टू का सिलेबस स्टार्ट होता है, सभी लोगों का लगभग यहीं से स्टार्ट हो रहा है। तो देखो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको टेक्सुअल क्वेश्चंस कुछ दे देना चाहता हूँ जो आपको कवर करना चाहिए। देखो पहले बात तो question number first and second MCQs questions आपको कवर करना ही है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में दोस्तों आपको सबसे पहले first question, second question very very important दोस्तों। देन दोस्तों इसके बाद आपको क्वेश्चन नंबर ई, ई वाला क्वेश्चन नंबर थर्ड का पहला किया, दूसरा किया और ई। देन दोस्तों इसके बाद आपको क्वेश्चन नंबर फोर में जो तीनों डायग्राम्स दिए हैं वो आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। और एक्सप्लेन देन इनटू ब्रीफ वो मत करो, बस डायग्राम प्रैक्टिस कर लो। और यहाँ तक का पार्ट अगर आपसे हो गया दोस्तों तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में बस विच क्राइटेरिया है ना, बस आपको दो क्राइटेरिया याद करना है, उससे ज्यादा कुछ नहीं करना है। अब पेज नंबर सेवेंटी नाइन पे जो फ्लो चार्ट है सबसे नीचे देखो वो इंपॉर्टेंट है। देन दोस्तों इसके बाद अगर आप आते हो आगे तो दोस्तों इसके टेरिडोफाइटा के ऊपर दोस्तों आपको कम से कम बस तीन पॉइंट्स पता होने चाहिए। एंड दोस्तों इसके बाद जो डायग्राम्स है तो मैंने ऑलरेडी आपको डायग्राम्स तो दे दिया है। और दोस्तों इसके बाद आपको पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे जो सबसे ऊपर जो डायग्राम मतलब फ्लो चार्ट दिया है वो आपको अच्छे से कवर करना है। बस अगर आप इतनी चीजें कवर करते हो तो इस लेसन में पूरे मार्क्स आपको मिल जाएंगे। लेसन नंबर सेवेंथ में दोस्तों देखो सबसे पहले कुछ डेफिनेशंस मैं बता दूं। फूड चैन, फूड वेब, ये दोनों का डेफिनेशंस आपको अच्छे से पता होना चाहिए। ट्रॉफिक लेवल का डेफिनेशंस आपको पता होना चाहिए। देखो अब साइंस टू पढ़ने का तरीका अलग हो गया, अब आपको बड़े बड़े क्वेश्चंस नहीं पढ़ने, बस डेफिनेशंस, डायग्राम, ये पिरामिड ऑफ एनर्जी का डेफिनेशंस पता होना चाहिए। बायोजियो केमिकल साइकिल्स उसका डेफिनेशंस पता होना चाहिए। गैसियस साइकिल और सेडिमेंट्री साइकिल के बीच में डिस्टिंग्विश पता होना चाहिए। एंड दोस्तों इसके बाद आपको carbon cycle, oxygen cycle, nitrogen cycle है, तो उसके अंदर से आपको ऑक्सीजन साइकिल सबसे पहले कवर करना चाहिए। हाँ, बट फिर भी मेरा एक सजेशन है, देखो टेंथ का कैसा होता है कि पेपर बोर्ड बनाता है, नाइन्थ के पेपर्स कैसे होते हैं कि टीचर्स जो पढ़ाती है क्लास में वही क्वेश्चंस वो ज्यादा देते हैं। तो आपकी टीचर्स ने इन तीनों साइकिल्स में से जिस साइकिल्स पे ज्यादा फोकस किया होगा, क्लास में ज्यादा बोला होगा, तो वो साइकिल आने के चांसेस हैं। बट हर एक साइकिल्स का डेफिनेशन सब चीजें अगर आप मेरा वन शॉट वीडियोस देखोगे तो वहां से आप कवर कर सकते हो बहुत ईजी तरीके से। अब देखो दोस्तों इसके बाद कुछ टेक्सुअल क्वेश्चंस हो जाए। हाँ, जहां पे आपको नाइट्रोजन साइकिल में जो लास्ट का पेज नंबर सत्तासी के देखो ऊपर है important processes of nitrogen cycle, वो आपको कवर करना चाहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको कवर करना है, सेकंड थर्ड में दोस्तों पहला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है एंड क्वेश्चन नंबर फिर सेकंड करो फिर थर्ड, क्योंकि यू रीजन तीनों हमको करना है। बाद में साइकिल में मैंने आपको बता ही दिया है। एंड दोस्तों अब आ जाओ नेक्स्ट है lesson number eight. Lesson number eight के अंदर दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले uses of lactobacilli page number 89 पे है, वो आपको पता होना चाहिए। एंड दोस्तों इसके बाद रोल ऑफ राइजोबियम ये पता होना चाहिए, एक इंपॉर्टेंट है। देन दोस्तों इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज नंबर 91 पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो वहां पे बायो रेमिडेशन दिखाई दे रहा है, वो आपको पता होना चाहिए। एंटीबायोटिक्स का एग्जाम्पल्स आपको पता होना चाहिए, दो टाइप्स के एंटीबायोटिक्स है वो पता होना चाहिए। वहां पे फिलिंग द ब्लैंक्स है national, national institute of virology कब बना था, कहाँ पे है, बस वो आपको पता होना चाहिए। पेनिसिलिन्स जो है उसकी डिस्कवरी किस, किसने की थी वो आपको पता होना चाहिए दोस्तों। एंड इसके बाद एंटीबायोटिक्स के प्रिकॉशंस में अपने को क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। एंड दोस्तों इसके बाद हाँ हमको ये भी पता होना चाहिए कि हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म के एग्जाम्पल्स कौन से हैं, दो एग्जाम्पल्स बस आपको पता होना चाहिए। और पेज नंबर 94 का जो फ्लो चार्ट है, अ, मतलब जो, अ, चार्ट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सर, उसको पूरा याद करना, उसको बिल्कुल पूरा नहीं याद करना, बस आपको पता होना चाहिए कि कौन सा डिसीज में कौन से पैथोजेंस का रोल होता है। जैसे अगर मैं बात करूं हेपेटाइटिस, तो आपको पता होना चाहिए ये प्रोटोजोआ है, बैक्टीरिया की वजह से होता है कि वायरस की वजह से होता है, तो वो point number first, point number second बस आपको कवर करना है। देन अगर हम, अ, एक्सरसाइज की बात करें तो question number six, question number first and, uh, question number first and second, uh, third की जो एमसीक्यूज टाइप के वो तो आपको कवर करना है। ये दोनों में यू रीजन में आपको पहला वाला यू रीजन, दोनों ही यू रीजन आपको कवर करना है। बाद में क्वेश्चन नंबर सेवन में दोस्तों आपको सब करने की जरूरत नहीं है, बस आप फर्स्ट वाला कवर कर दो और उसके बाद, अ, फर्स्ट वाले के बाद आप डी वाला कवर कर दो बस। और दोस्तों इसके बाद अगर हम देखें तो क्वेश्चन नंबर एट में बस आप सेकंड वाला पढ़ो, व्हाट इज फर्मेंटेशन। दोस्तों इसके बाद लेसन नंबर नाइन्थ में आपको क्लाइमेट और वेदर के बीच में डिफरेंस बिटवीन पता होना चाहिए। एंड दोस्तों इसके बाद importance of weather in living world पे दो तीन पॉइंट पता होने चाहिए। बाद में दोस्तों देखो यहाँ पे पेज नंबर 98 पे line number first second, dash is the founder of IMD, ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों। देन यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे एक दो पॉइंट्स और है कि इसके रीजनल ऑफिस कहाँ पे है आईएमडी के। आ, आ, देखो वहाँ पे पैराग्राफ नंबर सेकेंड है, थर्ड इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का सेकेंड लाइन आपको पता होना चाहिए, उसके रीजनल ऑफिसेस कहाँ पे है और उसका हेड ऑफिस कहाँ पे है, ये आपको आ सकता है। बाद में दोस्तों आपको तीनों मॉडल्स को बस पढ़ के रख लेना है। जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों वो है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, जहां पे आपको ये पता होना चाहिए कि बायोडिग्रेडेबल वेस्ट क्या है और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट क्या है, डिस्टिंग्विश बिटवीन आ सकता है। एंड दोस्तों इसके बाद पेज नंबर 102 पे आपको question necessity of solid waste management आपको पता होना चाहिए।
Seven principle of solid waste management, three R mantra आपको पता होना चाहिए दोस्तों। एंड दोस्तों इसके बाद आपको फर्स्ट एड का डेफिनेशन और उसके प्रिंसिपल पता होने चाहिए। डिजास्टर मैनेजमेंट के जो भी पॉइंट्स इंक्लूडिंग है वो आपको पता होना चाहिए। और लास्ट में एक मस्ती मजाक के लिए क्वेश्चन कवर कर सकते हो कि जहाँ पे राइस का फुल फॉर्म क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए दोस्तों। और जो डिफरेंट मेथड हम यूज करते हैं पेशेंट को लेके जाने के लिए, ट्रांसपोर्ट मेथड यूज करते हैं विक्टिम के लिए, आपको एक दो मेथड बस पता होना चाहिए। अब अगर मैं क्वेश्चंस की बात करूँ तो क्वेश्चंस में आपको क्या कवर करना है दोस्तों, राइट शॉर्ट नोट में आप मेट्रोलॉजी के ऊपर लिख सकते हो, प्लास्टिक वेस्ट के ऊपर लिख सकते हो, प्रिंसिपल ऑफ फर्स्ट एड जो मैंने ऑलरेडी आपको दिया है। बाद में मैंने डिफरेंस बिटवीन मैंने ऑलरेडी आपको दे दिया है। बाद में question number first and second cover करना है। एंड दोस्तों इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड का ई वाला मतलब डी वाला पार्ट आपको कवर करना है। एंड दोस्तों इसके बाद लेसन नंबर टेन में बस आप टेक्सचुअल क्वेश्चंस कवर करो और बाकी आपको कुछ इसमें कवर करने की जरूरत नहीं है। बीच बीच में अगर आपके टीचर्स ने कुछ दिया है जैसे सॉफ्टवेयर क्या होता है, हार्डवेयर क्या होता है, तो ये आप कवर करोगे। बस इसका टेक्सचुअल क्वेश्चंस कवर करो। यहाँ पे पूरा का पूरा आपका साइंस टू की चीजें मैंने दे दी है। बस इतने क्वेश्चंस कवर करो, आप पेपर दे के आओ, देखो आप नीचे कमेंट करोगे सर आउट ऑफ मार्क्स है। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।